नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. आज बात करेंगे एक बहुत ही commonly used fat loss supplement L carnitine के बारे में। कार्निटीन, L carnitine क्या है? ये एक न्यूट्रिएंट है, एक डाइटरी सप्लीमेंट है। इसका आपके बॉडी में एनर्जी प्रोडक्शन में और फैट ट्रांसपोर्टेशन में बहुत अच्छा रोल है और ये आपके माइटोकॉन्ड्रिया यानी कि आपके घर, आपके सेल्स के अंदर, बॉडी के अंदर जो इंजन है जहाँ पर आपके एनर्जी बनती है, वहाँ पर ये एक्ट करता है और फैट्स को इस्तेमाल करने में मदद करता है। So your body already produces L carnitine out of amino acid lysine and methionine. Lysine और मिथायोनिन दो अमाइनो एसिड है जिनसे आपकी बॉडी खुद L carnitine बनाती है और आपकी बॉडी सही मात्रा में L carnitine बनाए उसके लिए उसको विटामिन सी की भी आवश्यकता है। L carnitine इन एडिशन आपकी बॉडी जो बनाती है उसके अलावा एनिमल फूड जो आप लेते हैं, मीट, फिश, चिकन, उनसे भी आपको डायरेक्टली L carnitine मिल जाता है। वेगन लोग जो जिनके अंदर या कोई अगर जेनेटिक बीमारी है वो L carnitine से डेफिशिएंट हो सकते हैं, तो उस केस में आपको L carnitine supplement कर लेने से फ़ायदा ज़्यादा होगा। अब L carnitine के भी, क्योंकि एल क्यों है, एल लीवो कार्निटीन, तो लीवो है तो एक डेक्स्ट्रो भी होगा, एल और डी कार्निटीन, तो उसके अलग टाइप्स भी होते हैं। So dextro carnitine, L D carnitine is an inactive form, तो D carnitine is an inactive form. Acetyl L carnitine नाम की भी चीज़ है जो बहुत इफेक्टिव है आपके ब्रेन के लिए, न्यूरो डीजनरेटिव डिजीजेस के लिए। प्रोपियोनिल L carnitine नाम की स्टडी है जो circulation, peripheral vascular disease, high blood pressure के लिए बहुत इफेक्टिव है क्योंकि वो नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोडक्शन करता है और ब्लड फ्लो इंप्रूव करता है। और एक आता है L carnitine L tartrate जो आप इस्तेमाल करते हैं स्पोर्ट्स में, बॉडी बिल्डिंग में। यहाँ पे क्यों? क्योंकि इसका एब्जॉर्प्शन बहुत फास्ट है और ये एड करता है, हेल्प करता है आपके मसल सोरनेस, मसल रिकवरी और साथ में एनर्जी प्रोडक्शन को। सो ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाने वाला एसिटल L carnitine और L carnitine जो है बहुत इफेक्टिव है जनरल यूज़ के लिए। और आपकी बॉडी में इसका रोल क्या है वो समझते हैं, ठीक है। आपकी बॉडी के अंदर, आपके माइटो सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नाम का एक ऑर्गेनल होता है जो एनर्जी प्रोडक्शन करता है। नॉर्मली सेल्स क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स दोनों से एनर्जी इस्तेमाल कर सकता है, प्रोटीन से भी बना सकता है, लेकिन फैट्स जो होते हैं, फैटी एसिड जो होते हैं, नॉर्मली वो सेल्स आपके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाते हैं जहां पे वो एनर्जी में तब्दील किए जाते हैं, राइट। सो 98% आपके शरीर में जो L carnitine होता है वो आपके मसल्स के अंदर ही होता है। हल्का फुल्का जो 2% रह गया वो आपके लिवर में या ब्लड में पाया जाएगा, इसीलिए नॉनवेज खाने वालों के अंदर L carnitine आ जाता है। L carnitine can also जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर है वहां पर उसके फंक्शन को हेल्प करता है डिजीज़ और हेल्दी एजिंग में भी हेल्प करता है, मतलब आप बीमार थोड़े कम होंगे और बुजुर्ग जल्दी नहीं होंगे। So L carnitine various heart और ब्रेन डिजीजेस में हेल्प करेगा। वेट लॉस में कितना हेल्प करेगा, वेट लॉस सप्लीमेंट है या नहीं? बिल्कुल है, it makes sense. क्यों? क्योंकि L carnitine जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाने वाले फैटी एसिड्स हैं, फैट्स को बढ़ा देता है, हेल्प करता है, तो फैट बर्न होके एनर्जी प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। इसीलिए L carnitine लेते हुए आप ज़्यादा एक्सरसाइज कर पाते हो, ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस होते हो, कमज़ोरी के लिए बहुत कॉमनली दिया जाता है। Plus this might help you lose fat and burn fat और लूज वेट। मगर आपकी बॉडी जो है इतनी सिंपल नहीं है, आपकी बॉडी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बॉडी है और इसीलिए जब इस पर मिक्स इसके ऊपर रिजल्ट्स देखोगे आप, ह्यूमन रिजल्ट्स, एनिमल रिजल्ट्स, तो लंबे लंबे रिजल्ट्स में कोई मेजर डिफरेंस नहीं देखने को मिलता। इसका मतलब क्या है, अगर एक तरफ आप फैट से एनर्जी प्रोडक्शन बढ़ा देते हैं तो भैया आपकी बॉडी जो होती है दूसरी तरफ से एनर्जी प्रोडक्शन कम कर देती है। सो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं और से कॉम्पनसेट आपकी बॉडी कर लेती है। बिल्कुल जैसे आप एक तरफ जब 1-2 घंटे का विगरस एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी कंपनसेशन में आपको पूरा दिन, अगले दिन आप सोए सोए रहते हो, अगले दिन आपकी जो रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी में आप जो थोड़े बहुत कदम चलते थे, उठते थे, एक्टिव रहते थे, वो कम हो जाता है। तो आपकी बॉडी जो है एनर्जी एक्सपेंडिचर को बैलेंस करने की कोशिश करती रहती है, करती रहती है, करती रहती है, करती रहती है। इसीलिए हमेशा आपको कोई भी रिजल्ट अचीव करना है, वेट लॉस करना है, fat loss करना है, तो आपको अपने कंफर्ट जोन को पुश करके अपने एक लेवल आगे बढ़ना ही ज़रूरी है। किसी एक सिंपल सप्लीमेंट से काम नहीं होगा, किसी ईजी वे से काम नहीं होगा। तो body is very very complex, very very complicated चीज़ है और इसीलिए स्टडीज़ में L carnitine से अकेले मेजर इफेक्ट नहीं होता, बट येस थोड़ा सा इफेक्ट जरूर आता है। A mild effect is there जो बहुत ही कारगर भी होता है कुछ लोगों में। प्लस आप ये कह सकते हो it aids in, helps in weight loss, right, help करता है। So that is there, effect है, कम है, बिल्कुल जैसा गार्सिनिया कंबोडिया का इफेक्ट है, कम है, लेकिन इसके दूसरे इफेक्ट ज़रूर है। इसका ब्रेन पे इफेक्ट है, ब्रेन फंक्शन के लिए अच्छा है। अगर खासकर एसिटल फॉर्म आप लेते हैं, एसिटल L carnitine, तो age related mental decline, learning बहुत हेल्प करेगा उस केस में। और ब्रेन फंक्शन के अलावा हेल्थ के लिए, हार्ट हेल्थ के लिए ये अच्छा है, ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है, इन्फ्लामेशन को कम कर सकता है। एसिटल L carnitine या L carnitine दोनों ही हार्ट डिजीज़ में अच्छे हैं। एक्सरसाइज परफॉर्मेंस को बेटर ज़रूर कर सकता है, ये स्टडीज़ में दिखा है। वेट लॉस करेगा कि नहीं ये अलग है, एक्सरसाइज परफॉर्मेंस बेटर करेगा। और एक्सरसाइज रेगुलर करोगे, डाइट बेटर करोगे तो ऑब्वियसली ओवरऑल वेट लॉस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं ऑब्वियसली, राइट। और इसके अंदर क्रिएटिन और कैफीन से डिफरेंट है, याद रखिएगा। क्रिएटिन कैफीन के ऊपर डिटेल वीडियो अलग से बनाए गए हैं। यहाँ पर क्या क्या आपको अगर आप बॉडी बिल्डिंग में है तो कहाँ इफेक्ट मिलेगा आपको, रिकवरी थोड़ी बेटर होगी, मसल ऑक्सीजन सप्लाई बेटर होगा, स्टेमिना थोड़ा बेटर होगा, थकावट थोड़ी कम होगी, मसल सोरनेस थोड़ी कम होगी और रेड ब्लड सेल्स प्रोडक्शन जो है वो थोड़ा बेटर हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को ओवरऑल देखेंगे तो लंबे समय में आपको फ़ायदा होगा। L carnitine जो है डायबिटिक लोगों के लिए भी हेल्प करता है, डायबिटिक लोगों के कॉम्प्लिकेशंस आने के रिस्क कम कर देता है, शुगर लेवल्स कंट्रोल करने में हेल्प करता है और सेफ्टी वाइज ये काफ़ी सेफ है। 2 ग्राम या उससे कम आप रेगुलरली बिना किसी side effect, serious side effect के इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप 3 ग्राम हर रोज़ लेते हैं 21 दिन तक, तब भी आपको कोई नेगेटिव साइड इफेक्ट्स देखने में नहीं मिलते। लेकिन अगर आप बहुत सेफली यूज़ करना चाहते हैं तो 2 ग्राम आप लंबे समय तक कर सकते हैं without any major side effects. उससे ज़्यादा लेवल्स में कुछ हद तक आपके साइड इफेक्ट्स आने के हल्के फुल्के रिस्क होते हैं, मेजर साइड इफेक्ट नहीं होंगे, पेट के साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। L carnitine एक चीज़ करता है आपके बॉडी के अंदर, एक ब्लड लेवल्स बढ़ा देता है TMAO, trimethyl amine N oxide नाम के सब्सटेंस की। यहाँ पर ये जो होता है, जब ये ज़्यादा हो जाता है तो ये आपके लंबे समय में एथेरोस्क्लेरोसिस यानी कि आर्टरीज बंद हो जाती है, क्लॉग हो जाती है, उस बीमारी को देखा जाता है उसके साथ एसोसिएटेड। तो इसीलिए बहुत लंबे समय तक ना लें, 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने, उसके बाद इसको गैप लें, that is more important. और साथ में डोज जो है 2 ग्राम 3 ग्राम से कम रखें पर डे। नॉर्मल खाने पीने से अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो कुछ मात्रा में आपको ये मीट और फिश में मिलेगा, बीफ में मिलेगा, पोर्क में मिलेगा, चिकन में मिलेगा। कितना मिलेगा? इसके अंदर आपको 81 मिलीग्राम्स मिलेगा, मतलब 100 ग्राम बीफ में 100 ग्राम के आसपास आपको मिलेगा, बीफ में सबसे ज़्यादा होता है। और 100 ग्राम पोर्क में अराउंड 25 ग्राम होगा, और 100 ग्राम फिश में 5, 6, 7 ग्राम होगा, 100 ग्राम चिकन में 4 ग्राम होगा, और दूध में भी 250 ml में 8 मिलीग्राम मिल जाएगा आपको। मिलीग्राम, सॉरी 8 ग्राम बोलने लग गया मैं, सारे मिलीग्राम थे, 100 milligram, 25 milligram, 5-6 milligram, 4 milligram, 8 milligram. So milligrams में आपको ये डाइट में मिलेगा। तो डाइट में ये बहुत कम होता है। सो इस तरह की डाइट अगर आप वेगन नहीं है तो दूध ज़रूर लें, अगर दूध आपको सूट नहीं करता तो फिर आप इसको सप्लीमेंट कर सकते हैं, राइट। और सप्लीमेंट्स के साथ एक इशू ज़रूर है, अगर आप नेचुरली डाइट से लेते हैं तो उस डाइट में मौजूद, अगर हम कहते हैं कि एक ग्लास दूध में 250 ml दूध में 8 मिलीग्राम l carnitine है, तो उस 8 मिलीग्राम का नेचुरल फूड से लेने पे 60 से 85% तक एब्जॉर्ब हो जाएगा, यानी कि 6 मिलीग्राम तक एब्जॉर्ब हो जाएगा। लेकिन जब आप इसे सप्लीमेंट के हिसाब से लेते हैं तो इसका एब्जॉर्प्शन बहुत कम हो जाता है, एब्जॉर्प्शन केवल 15 से 20% तक रह जाता है। तो that is major issue, Major major issue, जो इसीलिए सप्लीमेंट्स फिर ज़्यादा लेने पड़ जाते हैं। सो ऐसे केस में आपकी बॉडी जो है, अगर आपके अंदर प्रोटीन सप्लीमेंट ज़्यादा है, लाइसिन और मिथाइनिन ज़्यादा है, तो नेचुरली बनाती है। अगर प्रोटीन्स कम लेते हो तो ऑब्वियसली आपकी बॉडी नहीं बना पाएगी, तो प्रोटीन सप्लीमेंट करना बहुत बेहतर हो जाता है। So should you use it और not? Yes, if you are vegetarian और वेगन आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको बेनिफिट मिलेंगे, कई सारे बेनिफिट। ओल्ड एज में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और कितना इस्तेमाल कर सकते हैं? 2 ग्राम, यानी 1 ग्राम का कैप्सूल आ सकता है या लिक्विड आता है, 500 मिलीग्राम का लिक्विड आता है, 2 कैप्सूल दिन में 2 बार ले सकते हैं। स्लोली इंक्रीज कर सकते हैं, एक कैप्सूल दिन में 2 बार, फिर 2 कैप्सूल, ऐसे भी कर सकते हैं। So that is a very good idea. अगर आपको किडनी की कोई बीमारी है, लिवर का कोई सिरोसिस है, सो अगर आपको है तो सब इसमें भी ये सप्लीमेंट हेल्प करेगा आपको। सो आप बिल्कुल इसको ले सकते हैं। जैसे मैंने कहा 500 मिलीग्राम से 2 ग्राम तक आप इसे डेली ले सकते हैं। I hope this video helps. So it is a good supplement. It is also something like a fat burner, मगर बहुत ज़्यादा fat loss नहीं करेगा without you pushing your limits. Alright, बाकी हेल्थ के लिए अच्छा है, डिजीज प्रिवेंशन, हार्ट, ब्रेन सबके लिए अच्छा है। Please share this video so people are educated and they take their decisions well informed. Thank you so much. This is Dr. Paramjeet. Stay connected, stay healthy.